नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम, आप देख रहे हैं shivam anshi journey. और दोस्तों आज का जो ब्लॉग है वो है, आप टाइटल देख रहे होंगे वीडियो पे, मैंने आखिर Dzire ही क्यों ली। तो इसका मेन मोटो यही था कि ये एक फैमिली बजट कार थी और इतने पैसे में एक सडान आ जा रही थी, लेकिन इसके कंपैरिजन में दूसरी कारें भी थी कंपनी की, टोयोटा की, जैसे एटियोस आती है और आपकी क्या बोलते हैं होंडा की अमेज़ है, कई कारें हैं इसके कंपैरिजन में। लेकिन आप देखेंगे इंडिया में जो भी जिनकी फर्स्ट फैमिली कार होती है, वो मेरा मानना ये है कि 70 से 75% लोग मारुति प्रेफर करते हैं, क्योंकि वो बजट कार होती है। फीचर्स भले ही कम होते हैं, लेकिन ये है कि सबके नज़रिए में ही रहती है कि भैया हाँ 7 से 8 लाख के बजट में आपको कार मिल जाएगी। तो आज मैं यही अपने जो इस कार में बैठा हूँ और Dzire में, मैं आपको बताऊँगा कि इसमें क्या स्पेसिफिकेशन है। और अभी एक मिनट रुकिए, आपको दिखा देते हैं, मैं बता देता हूँ कि कितना चली हुई है मेरी गाड़ी। 48,144 किलोमीटर मेरी गाड़ी चल चुकी है। 2017 की परचेजिंग है मेरी ये, और अभी तक मतलब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई। इसकी सर्विस कॉस्ट कितनी लगती है या इसका कितना मेंटेनेंस आपको लगता है, ऐसा तो नहीं कि Dzire लेने के बाद आपको पछताना पड़े। पूरा इस वीडियो में मैं आपको कवर करूंगा और बने रहिए आप लोग, वीडियो स्किप मत करिएगा, नहीं तो इसका एक एक पॉइंट आप मिस कर देंगे। तो मैं पूरी चीज़ें इसमें आपको बताऊंगा। चलिए अब शुरू करते हैं।
आपको इसका वॉक अराउंड दिखा देते हैं। ऐसी दिखती है गाड़ी। और ये पेट्रोल वर्जन हमारी VXI model है। आप देख रहे होंगे यहाँ पे Dzire VXI लिखा हुआ है और बाकी कुछ ऐसी है गाड़ी।
अब इसमें जो एसेसरीज लगी वो तो मैंने आफ्टर मार्केट लगाई है, मैं आपको पूरा बता दूंगा कि कैसे कितने की एसेसरीज है। देखिए इसका बूट स्पेस मैं आपको दिखा देता हूँ, जिन लोगों को लगता है कि Dzire का बूट स्पेस कम है। देखिए सडान तो मैंने इसीलिए प्रेफर की थी क्योंकि मुझे टूरिंग करनी रहती है, टूरिंग का शौक़ है। तो ये 378 लीटर का आपको बूट स्पेस है।
अच्छा खासा बूट स्पेस
आप इसमें कुछ भी ईजिली 2 सूटकेस तो आप आराम से कैरी कर सकते हैं। और मतलब ये देखिए इधर भी आप देख सकते हैं, तो बूट के लिए तो बहुत ही अच्छी स्पेस है। तो आप अगर फैमिली कार लेना चाहते हैं सडान में तो इससे बढ़िया ऑप्शन आपको मिल ही नहीं सकता है। मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मेरे पास Dzire है, आप खुद ही एक बार शोरूम में जाके चेकआउट कर सकते हैं।
इसमें जो आपको फ्यूल टैंक मिलता है वो कम से कम आपको 37 लीटर का मिलेगा, तो 37 लीटर भी सफिशेंट है। और सबसे बढ़िया बात तो है इसका एवरेज। अगर आपको एवरेज निकालना है तो Dzire से बेस्ट ऑप्शन हो ही नहीं सकता है कोई। एवरेज के लिए तो ताबड़तोड़ गाड़ी एकदम आप आराम से इसको ले सकते हैं। मैंने खुद इसको ट्राई किया हाईवे पे, 21 से 22 का पेट्रोल पे एवरेज दे देती है। अगर आप सिटी में चल रहे हैं तो 16 से 17 का एवरेज आराम से किसी भी हालत में दे देगी ये।
तो टायर आप देख रहे हैं, टायर आपको इसमें नॉर्मल टायर मिल जाएंगे, एलॉय व्हील्स नहीं मिलेंगे, बेसिक टायर मिल जाएगा। व्हील कैप इसमें फ्री में आता है, आप इसको लगवा सकते हैं आराम से। और बाकी ये जो गार्ड देख रहे हैं ये मैंने अब सेफ्टी के लिए लगा रखा है, क्योंकि बाइक वाले और जो भी ऑटो रिक्शा वाले, रिक्शा वाले वो पीछे से मारा। अब आपको इसका इंजन कंपार्टमेंट दिखा देते हैं।
रनिंग करते हैं तो इस
चलिए इंजन कंपार्टमेंट देख लेते हैं। पहले तो देखते हैं एक हाथ से ओपन हो जाएगा कि नहीं। जी, एक हाथ से ओपन हो गया। आप देख रहे हैं कुछ ऐसा इंजन इंटीरियर है और कुछ ऐसा देखेंगे आप, यहाँ कूलेंट के लिए जगह मिलेगी, यहाँ पे आप ऐसा कुछ है और नीचे ओपन एरिया दिखेगा आपको। अभी जो Dzire आ रही है 2021 मॉडल या 20 मॉडल, उसमें नीचे का कवर्ड है पूरा। डोर की क्वालिटी भी आपको ठीक ठाक मिल जाएगी, ऐसा नहीं कि बहुत हल्का डोर है। लेकिन Dzire में बस थोड़ा सा यही है कि जो इसकी बॉडी है वो थोड़ी सी हल्की बनाई है इन लोगों ने, इसकी वजह से एवरेज ठीक ठाक आता है। लेकिन वही है कि थोड़ी सी कमज़ोर है बॉडी, लेकिन आप लोग ले सकते हैं, इतना कुछ नहीं है दिक्कत। और ये कुछ ऐसा दिखता है अंदर का डोर का इंटीरियर। यहाँ आपको पावर विंडो मिल जाएगा, ये यहाँ से आप देख सकते हैं। इसको आप अपने हिसाब से आप जो आपका साइड मिरर है उसको सेट कर सकते हैं। सेम ऐसे ही आप लेफ़्ट वाला देखेंगे, मैं लेफ़्ट वाला साइड कर रहा हूँ तो आप देख रहिए वो मूव हो रहा है। तो दोनों को अपने हिसाब से आप मूव कर सकते हैं। पीछे का इंटीरियर आपको दिखा देते हैं। पीछे कुछ ऐसा दिखता है हमारा इंटीरियर। ये आपका डोर है, सारे डोर में आपको मिरर का ऑप्शन मिलेगा, आप अप एंड डाउन कर सकते हैं, या आप बॉटल अपनी रख सकते हैं, या छोटा मोटा कोई सामान रख सकते हैं। और ये जो मैटिंग रखी है इसमें, ये मैटिंग मैंने खुद लगवाई है, इसको भी टाइम हो गया है। और एसी वेंट आपको मिल जाता है, ये सबसे बढ़िया बात है इसमें। ये VXI model से शुरू हो जाता है और ZXI plus तक जाता है। अगर आप डीजल में लेंगे तो VDI से ZDI plus तक जाएगा। और दूसरी चीज़ है, इसमें आपको सीट एडजस्टेबल मिल जाएगा, अपने हिसाब से आप सीट को अप एंड डाउन कर सकते हैं। और ये जो है आप इससे सीट को गिरा सकते हैं पीछे की तरफ या आगे की तरफ, जैसा भी आप करना चाहते हैं। ये अच्छा ऑप्शन है और ये आप आगे पीछे करने के लिए कर सकते हैं। और नीचे का कुछ ऐसा मिलेगा आपको, ये मैंने अलग से लगवाया हुआ है लाइट्स के लिए, और ये लाइट्स आप इससे अपना सेट कर सकते हैं। चलिए अब आपको MID displays का दिखा देते हैं कि डिस्प्लेस का कैसा दिखता है।
और डिस्प्ले भी इसका ठीक ठाक है, कुछ ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको टाइम मिल जाएगा, डेट एंड टाइम। यहाँ पे आपको पेट्रोल का मीटर मिल जाएगा, कितना पेट्रोल है आपका। और टोटल 48,144 किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है। ये आपको RPM metre मिलेगा, ये स्पीडोमीटर मिलेगा और हैंडल कुछ ऐसा मिलेगा। यहाँ पे मारुति की बैजिंग है। ये आपको मोड मिलेंगे कि आपको FM लगाना है कि अपना जो आपका पेन ड्राइव लगा है वो लगाना है, ऑक्स लगाना है, अपने हिसाब से आप इसको चेंज कर सकते हैं।
यहीं से आप मोड चेंज कर सकते हैं।
बाकी ये जो आप देख रहे हैं इसका तो आप पता ही होगा आपको, अगर कोई म्यूज़िक सुन रहे हैं तो इससे आप बैकवर्ड जा सकते हैं, इससे आप गाने को आगे बढ़ा सकते हैं या कोई भी ट्रैक चेंज कर सकते हैं। ये आप वॉल्यूम के लिए है, आप इसको म्यूट कर सकते हैं ईजिली। और सबसे बढ़िया फीचर्स तो मुझे ये लगा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का ऑप्शन है।
तो दोस्तों अगर हम इसके माइलेज की बात कर लें तो कंपनी क्लेम करती है पेट्रोल में 24.12 किलोमीटर का, ठीक है। लेकिन मैंने खुद इसको हाईवे पे 100 से 110 की स्पीड में भी देखा है, तो 21 से 20 के बीच में माइलेज ये दे देती है। अगर आप मतलब सिटी में चल रहे हैं तो 16 से 17 का माइलेज आराम से देती है। लेकिन जिनको भी माइलेज के पर्पज़ से कार ख़रीदनी है, कोई सडान कार ख़रीदनी है, फैमिली कार ख़रीदनी है, जिनकी लॉन्ग जर्नी जो जाते हैं, उनके लिए सबसे बेस्ट कार है। मेरा मानना तो ये है कि आप इसको आराम से ले सकते हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आफ्टर सेल सर्विस इसकी बहुत बढ़िया है। मारुति की तो सर्विस मतलब सर्विस सेंटर आप देखेंगे, जैसे मान लीजिए lucknow में ही मैं हूँ तो 6 से 7 सर्विस सेंटर आप कहीं भी जो आपके पास में पड़ सकता है, आप आराम से उसमें जाके सर्विस करा सकते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहली
बात तो मैं ये बता दूं कि ये गाड़ी 2017 की है, मैं आपको पहले भी वीडियो में बता चुका हूं। तो दिक्कत देखिए अभी तक इस गाड़ी में कुछ नहीं आई है। 48,000 मैं चला चुका हूं, इसमें एक रत्ती की दिक्कत नहीं आई है। छोटा मोटा जो इसमें सर्विस कॉस्ट है, मैं आपको सर्विस कॉस्ट बता देता हूँ। मैं मारुति में कभी भी सर्विस नहीं कराता क्योंकि वो लोग, ऐसा मेरा मानना है कि मतलब सही से सर्विस नहीं करते हैं। तो मैं ये किया था गो मैकेनिक पे मैंने अभी सर्विस करवाई है, तो मुझे वहाँ का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा लगा, मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। गो मैकेनिक पे जो मेरी पहली सर्विस थी वो मुझे पड़ी थी 2800 रुपये की, और जो दूसरी सर्विस थी वो मुझे अप्रॉक्स 2900 या 3100, मतलब 3000 रुपये में मेरी सर्विस हो जाती है। जिसमें कि आपका, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी बता दूंगा कि मुझे सर्विस में क्या क्या मिला। तो 3000 रुपये में उनकी 12 से 13 चेकलिस्ट होती हैं सर्विस की, जो आपको जैसे मोबिल ऑयल हुआ और आपका ब्रेकिंग सिस्टम पूरा चेक करके देंगे, आपका कूलेंट टॉपअप करके देंगे और आपका चारों स्पार्क प्लग साफ़ करके देंगे। अगर कुछ ख़राब है तो वो आपको उसी टाइम बता देंगे कि इसमें कौन सा स्पार्क प्लग ख़राब है, आप उसको वहीं पे चेंज करा सकते हो। मारुति में देखिए क्या है, अगर आप सर्विस कराने जा रहे हैं गाड़ी तो आप सुबह से गाड़ी छोड़ देंगे, फिर वो शाम को आपको बुलाएंगे कि भैया शाम में आ जाइए, गाड़ी आपकी तैयार है। अब आपने तो नहीं देखा ना सर्विस हुई है कि नहीं, तो यही दिक्कत है। अब जब तक कस्टमर खुद अपनी गाड़ी नहीं देखता है, 7 से 8 लाख रुपए लगा रहा है, जब तक कस्टमर खुद नहीं देखेगा भैया हमारी गाड़ी सर्विस हुई है कि नहीं हुई है, तब तक कैसे पता चलेगा उसको।
तो वही है कि गो मैकेनिक में ऐसा नहीं है, आप खुद वहाँ खड़े होके इंस्पेक्शन कर सकते हैं क्या सामान मेरी गाड़ी में डाल रहा है। ऐसा तो नहीं कोई पुराना सामान उसने डाल दिया और हमसे फर्जी का चार्ज ले रहा हो वो। तो कंपनी में ये है कि आप वहाँ पे उनके वर्कशॉप में जाके देख नहीं सकते हैं जहाँ पे गाड़ी सर्विस होती है। आप 10 मिनट जाएंगे वहाँ पे, वो लोग मना करने लगेंगे कि भैया आप वहाँ सर्विस उसमें बैठिए जाके कस्टमर रूम में, गाड़ी आपको मिल जाएगी। अब वो तो देखने नहीं दे रहे हैं आपको कि आपकी गाड़ी में क्या काम हो रहा है। कहिए कि कूलेंट नहीं डाला हो, कुछ टॉपअप ना किया हो, कुछ ख़राबी उसमें पहले से हो तो वो उसको सही ना करें और गाड़ी आपको पकड़ा दें, फिर आप अगले दिन जाओ। तो यही चीज़ है कि मारुति में मैं सर्विस नहीं कराता हूँ। गो मैकेनिक में मैं पहले से ले लेता हूँ अपॉइंटमेंट और फिर जाके खुद जैसे सैटरडे संडे होता है तो मैं जाके उसको सर्विस करा लेता हूँ। तो कॉस्ट मुझे 3000 तक रुपये पड़ती है, जो कि एक 6 से 7 महीने में ठीक ठाक है। तो ज़्यादा इसमें कॉस्ट भी मुझे सर्विस का नहीं लगता है।
तो दोस्तों इसमें
दिक्कत मुझे बस थोड़ी सी ये लगी है कि जो Dzire है ये आप चाहे 2017 वाली लीजिए चाहे 2021 की लीजिए, इसमें VXI model लीजिए चाहे ZXI लीजिए, उसमें आपको हेलोजन बल्ब वाली लाइट मिलेगी, हेडलाइट। लेकिन क्या है, रात में विजिबिलिटी थोड़ी कम लगती है। जब सामने से कोई दूसरी गाड़ी आ रही होती तो उसकी लाइट कुछ ज़्यादा लगती है, ये लाइट कम लगती है। अब पता नहीं कितने वाट के इसमें बल्ब लगे, मे बी 50 what का बल्ब लगा होगा जहाँ तक मेरा मानना है, मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन 50 वाट का मैंने सुना हुआ है, मैंने कहीं देखा नहीं अभी। तो थोड़ी इसकी विजिबिलिटी कम है। अगर कंपनी थोड़ा चाहे तो इसमें बल्ब लगा सकता है, लेकिन कंपनी का अपना कुछ अलग होगा कि 50 वाट का बल्ब क्यों दिया है। लेकिन जो इसकी ZDI plus और ZXi plus की जो लाइट्स आती हैं जिसमें कि आपका LED है और DRL जलता है पूरा, तो उसकी लाइट्स मुझे ज़्यादा अच्छी लगती हैं। क्योंकि अब भैया वो तो टॉप एंड वेरिएंट में आएगा, उसका कॉस्ट भी ज़्यादा होगा। अगर आप वो मॉडल लेंगे तो आपको एक से 1.5 लाख रुपए आपको खर्चा करना पड़ेगा। और वही आप अगर आफ्टर मार्केट लगवाते हैं तो 18 से 20 हज़ार में वही लाइटें आपको ZXi plus और ZDI plus की मिल जाएगी।
दोस्तों आपने
मेरा जो थंबनेल है वो देखा होगा, उसमें लिखा हुआ है मैंने माइलेज का बाप। तो इसको माइलेज का बाप इसीलिए नहीं कहते हैं, आप कोई भी गाड़ी लीजिए पेट्रोल में, मैं दावा कर सकता हूँ इससे बढ़िया एवरेज आपको कोई गाड़ी दे ही नहीं सकती। आप टियागो ले लीजिए, दूसरी गाड़ी ले लीजिए, कोई भी गाड़ी लीजिए, टियोस ले लीजिए, अमेज ले लीजिए, अगर 22 का एवरेज निकाल के कोई देती है गाड़ी तो आप कमेंट बॉक्स में करिए मुझे, मैं ये गाड़ी बेच दूंगा। आप बताइए मुझे कमेंट करके, अगर इसके कंपैरिजन में कोई दूसरी गाड़ी 22 का एवरेज निकाल के देती है पेट्रोल में तो मान जाएंगे। मुझे थोड़ा सा एवरेज वाली गाड़ी चाहिए थी, इसीलिए मैंने इसको प्रेफर किया। बाकी अपनी अपनी चॉइस है। अब किसी किसी को डीज़ल पसंद है, अब डीज़ल में तो भैया 27-28 का माल है। अगर आप यही डीज़ल मॉडल लेंगे तो हमारे एक दोस्त ने जो कि ऑफिस में ही उन्होंने लिया हुआ है, तो मैंने उससे खुद पूछा था 27 से 28 का माइलेज है।
दोस्तों इस गाड़ी में एक प्रॉब्लम मुझे ये लगी है, जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वो 163 का है।
और अगर आप मतलब ऐसे उबड़ खाबड़ वाले रास्ते में जाएंगे इस गाड़ी को लेके, जैसे किसी गांव में जाते हैं या कोई पहाड़ी इलाकों में जाते हैं, मतलब मोस्टली वहाँ की सड़कें ख़राब मिलती हैं आपको, तो इसमें मतलब ये है कि नीचे गाड़ी आपकी पक्का लड़नी ही लड़नी है। अगर आपने थोड़ा भी ऊंचे नीचे करके अपने बैलेंस के हिसाब से इस गाड़ी को निकाला तो ठीक है, लेकिन कोई भी जो नया ड्राइवर होगा वो मतलब नीचे लड़ाई देगा गाड़ी, जिससे आपका नीचे का नुकसान लाजमी है। तो यही इसमें एक छोटा सा मुझे ड्रॉबैक लगा। लेकिन ये है कि हाँ, हाईवे के लिए तो, सिटी के लिए तो ये गाड़ी परफेक्ट है, एवरेज भी बढ़िया दे रही है और सर्विस चार्ज भी कम है। तो सबसे बढ़िया मुझे यही बात लगी इसमें एवरेज के लिए, इसीलिए मैंने ये गाड़ी पर प्रिफेयर की है।